मुझा दोस्तों आपका बोन डॉक्टर के एगले एपिसोड दोस्तों में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे स्लाप लीजन के बारे में शोल्डर में इसका फुल फॉल में सुपीरियर लेबरम फ्रॉम एंटिरियर टेर इस जेनरली अकर होता है ओवर यूस इंजरी से ऑफ दे शोल्डर इन ओवरहेड एथलीट्स या ट्रॉमाटिक फॉल मे में और इससे डीप शोल्डर पेन और बाइसेप्स टेंडोनाइटिस हो सकता है डाइग्नोसेज यूजली एमराय पे होता है इसमें असेस करना पड़ता है सुपीरियर लेबरम और इंटेग्रिटी ओफ बाइसेप्स टेंडन ट्रीट्मेंट नॉन ओपरेटिव हो सकती है या ओपरेटिव डिपेंडिंग ओन पेशेंट एज अक्टिविटी लेबल सिवेरिटी ओफ सिंटम और एसोशेटेड इंस्टेबिलिटी अंकॉमन इंजरीज है अकाउंट्स वर लेस दन 5 परसेंट ऑफ ओल शोल्डर इंजरीज डीमोग्राफिक्स देखे तो रिस्क फैक्टर देखे तो ग्लीनो यूमरल इंटर्नल रोटेशन डेफिसिट रिस्क फैक्टर है पैथो फिजियलोजी देखे मेकैनिजम ओफ इंजरी रेपिटिटिव ओवरेड अक्टिविटी जैसे थ्रोइंग एतलीट्स में होते हैं फॉल उन आउट्स्ट्रेस्ट आम विटेंस बाइसेप्स ट्रैक्शन ओन दी आम यह मकैनिजम है तो पैथो अनाटमी देखे तो थ्रोवर्स में हो सकता है ड्यू टू टाइट पोस्टीरियर इंफीर ग्लीनो यूमरल लिगमेंड कॉंपलेक्स जो शिफ्ट करता है ग्लीनो यूमरल कॉंट पॉंट पोस् इससे स्टेबिलिटी शोल्डर की कॉंप्रोमाइज हो जाती है एसोशेटेड कंडिशन देखें तो इंटर्नल इंपिंचमेंट हो सकता है ग्लीनो यूमरल इंटर्नल रोटेशन डेफिसित हो सकता है रोटेटर कफ टेर यूजली आर्टिकुलर साइड वाले होते हैं इन के इन इसस हो सकता है ऐनाटिमी देखें ग्लीनो यूमरल जॉइंट का तो वीरियंट अनाटोमिक एनाटमी होती है वेरियेबल अनाटोमिक रिलेशन होते हैं एक्स्ट्रीमली कॉमन इंग लीनो यूमरल जॉइंट रेकेगनीशन इसका क्रिटिकल होता है बर ओफन चैलेंजि लिहाज 50% fibers जो लेबरम को अटाच करते हैं और 50% जो सुप्रा ग्लिनाइट ट्यूबरकल में अटाच होते हैं ट्यूबरकल लोकेटेड होता है ओवर 6 mm मीडियल टू ग्लिनाइट सर्फेस बाइसेप स्टेंडन अटाच्मेंट ओन ग्लिनाइट ट्यूबरकल टूर्टी क्लासिफिकेशन देखे तो टाइप 1 में completely posterior होता है टाइप 2 में predominantly posterior होता है टाइप 1 और 2 together compromise more than 70% cases टाइप 3 में anterior या posterior होता है 25% टाइप 4 में anterior होता है 5% most common pattern biceps tendon attachment का to the superior labrum होता है posterior to 12 o'clock position blood supply देखे तो poorest tendon blood supply होती है while transversing through the joint function देखे तो यह contribute करता है to torsional and horizontal stability during late cocking phase of throwing glenoid labrum का function देखे तो it is to block subluxation composition होता है it is composed of fibrocartilaginous tissue blood supply देखे तो suprascapular circumflex capular posterior humeral circumflex arteries यह supply करती है लेब्रम receive करता है blood from capsule and periosteal vessel and not from underlying bone anterior superior labrum की poorest blood supply होती है stability देखे तो superior labrum attach करता है further medially from glenoid rim then rest of the labrum anchor करता है biceps tendon को और weak link है जो lead करता है to slap lesion anatomic variants देखे तो sublaboral recess formation हो सकता है यह confuse करते हैं MRI पे tear के लिए sublaboral recess stroke formation होता है with thickened middle glenohumeral ligament minuscoid appearance होता है 1% cases में buffered complex देखे तो cord-like medial glenohumeral ligament होता है with associated bare area anterior superior labrum में repair of buffered complex to glenoid result करता है loss of external rotation superior attachment of middle glenohumeral ligament on glenoid स्ब्सक्राइब करें donn sollicom belangrijk करेंगे प्रेजेंटेशन के मैं बारे में法 करेंगे और image के बारे में बात करेंगे अगर आज star kg पसंदाया तो like button दबाई शेर बतन दबाई होरे अमारा एपिसोड़ देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद